यदि कोई हमें प्रभु यीशु मसीह के प्रचार करने पर विरोध करे या फिर कोई हमें मारे पीटे या फिर कोई हमें गाली दे तो हम क्या करें? तो हम अपने प्रभु यीशु मसीह को देखें। प्रभु यीशु मसीह भी जब परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुना रहा था, परमेश्वर के बारे में लोगों को बता रहा था, तो लोगों ने भी प्रभु यीशु मसीह को मारा, पीटा, उसे बहुत तकलीफ दिया। परंतु प्रभु यीशु मसीह ने क्या किया? प्रभु यीशु मसीह ने कभी किसी को श्राप नहीं दिया। प्रभु यीशु मसीह ने कभी किसी को गाली नहीं दिया। प्रभु यीशु मसीह ने कभी किसी को धमकी नहीं दिया। तो हमारा आदर्श प्रभु यीशु मसीह है। हम प्रभु यीशु मसीह से सीखें। ऐसा नहीं कि यदि कोई मसीह विरोधी हमें मार रहा है, पीट रहा है, तो हम भी उसे मार दें, पीट दें। नहीं, बाइबल ये बिल्कुल भी शिक्षा नहीं देती। प्रभु यीशु मसीह ने कहा है, यदि कोई तेरी एक गाल पर थप्पड़ मारे तो तू उसे दूजा भी फेर दे। प्रभु यीशु मसीह के वचन में लिखा है रोमियो में, अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। पहला पतरस तीन अध्याय नौ पद में लिखा है, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो और न गाली के बदले किसी को गाली दो, पर इसके विपरीत आशीष ही दो, क्योंकि तुम आशीष के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। तो हम जब प्रभु यीशु मसीह का प्रचार करने जाते हैं, प्रभु यीशु मसीह के बारे में किसी को सिखाते हैं, तो कोई धर्म परिवर्तन के नाम से, तो कोई और किसी भी चीज़ के नाम से हमें मारता है, पीटता है, या फिर हमें गाली देता है, या फिर हमें धमकी देता है, या फिर हमारी ताड़ना करता है, तो हम वहाँ पर विरोध ना करें, परंतु शांत हो जाएं। हम मन ही मन परमेश्वर से प्रार्थना करें और उन सब के लिए प्रार्थना करें जो प्रभु यीशु मसीह का विरोध करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के लोगों को मारते हैं, पीटते हैं, मसीही लोगों को सताते हैं। ऐसा मसीही विरोधी क्यों करते हैं? क्यों वे लोग प्रभु यीशु मसीह के लोगों को सताते हैं, मारते हैं या फिर पीटते हैं? क्यों मसीही विरोधी लोग मसीह यीशु का प्रचार करने से रोकते हैं? क्योंकि वे सच्चाई को नहीं जानते कि यीशु मसीह जगत का प्रभु है, यीशु मसीह उद्धार करता है, यीशु मसीह हमारा स्वामी है, यीशु मसीह राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु है। आज बहुत सारे लोगों को प्रभु यीशु मसीह के बारे में पता नहीं है कि सारा सृष्टि, आकाश, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा, तारे, मनुष्य सब प्रभु यीशु मसीह में सिरजे गए हैं। तो आज बहुत सारे लोगों को प्रभु यीशु मसीह के बारे में पता नहीं है, इसीलिए तो वे लोग मसीही लोगों को सताते हैं, प्रभु यीशु मसीह के प्रचार करने से रोकते हैं, क्योंकि वे सच्चाई को नहीं जानते। हम जो सच्चाई को जानते हैं तो हम प्रभु यीशु मसीह को अपना आदर्श मानकर उनके लिए प्रार्थना करें, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने भी अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना किया था।
जब प्रभु यीशु मसीह के लोग सता रहे थे, मार रहे थे, पीट रहे थे, पकड़कर प्रभु यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाने के लिए ले जा रहे थे, तो बड़ा सा क्रूस प्रभु यीशु मसीह के पीठ पर लाद दिए। प्रभु यीशु मसीह को उनतालीस कोड़े मारे गए। प्रभु यीशु मसीह के मुंह पर थूका गया। प्रभु यीशु मसीह को कांटों का मुकुट पहनाया गया। प्रभु यीशु मसीह को लोग गालियां दे रहे थे। प्रभु यीशु मसीह के हाथ और पाँव में कीले ठोंक रहे थे। प्रभु यीशु मसीह का अपमान कर रहे थे। फिर भी हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह ने किसी को श्राप नहीं दिया, किसी को गाली नहीं दिया, किसी को भी धमकी नहीं दिया, परंतु प्रभु यीशु मसीह ने पिता से प्रार्थना किया अपने सताने वालों के लिए कि हे पिता, हे परमेश्वर, ये लोग नहीं जान रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं, इन्हें क्षमा कर। प्रभु यीशु मसीह ने सबको क्षमा कर दिया। और प्रभु यीशु मसीह ने वहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत बात कही, ये नहीं जान रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं। और सचमुच जो प्रभु यीशु मसीह को सता रहे थे उन लोगों को सचमुच पता नहीं था कि यीशु ही जगत का उद्धार करता है, यीशु ही प्रभु है, यीशु ही मुक्तिदाता है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह जब अपने प्राण को त्यागा तो भूकंप आ गया। तो बहुत सारे लोगों ने जब देखा कि यीशु के प्राण त्यागने से भूकंप आ गए, तब कहने लगे कि सचमुच यह परमेश्वर का पुत्र है। ठीक उसी प्रकार से आज जो मसीहों को सताते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, वे सच्चाई को नहीं जानते हैं कि उन्हें एक दिन खुद स्वयं प्रभु यीशु मसीह के सामने अपना घुटना टेकना है, प्रभु यीशु मसीह के सामने दया की भीख मांगनी है। आज बहुत से मसीह विरोधियों को पता नहीं है, परमेश्वर ने अपनी सौगंध खाया है, परमेश्वर ने अपना कसम खाया है कि प्रत्येक घुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीभ अंगीकार करेगी। तो जितने भी मसीह विरोधी हैं वे भी एक दिन परमेश्वर के सामने, प्रभु यीशु मसीह के सामने घुटना टेकेंगे। आज बहुत से मसीह विरोधियों को, बहुत सारे लोगों को ये बातें पता नहीं है। बहुत सारे लोग तो ये सोचते हैं कि यीशु मसीह ईसाइयों का है। इसी गलत फहमी में आज बहुत सारे लोग हैं, जबकि ये बातें गलत है। यीशु ही सबका प्रभु है, यीशु ही जगत का उद्धार करता है। ये हर एक उन लोगों को पता है जो बाइबल को सच्चे हृदय से पढ़ते हैं, जिन्होंने यीशु को सच्चे हृदय से प्यार किया है। और यीशु ही तो हमारा आदर्श है। हम प्रभु यीशु मसीह को देख कर चलें, हम अपने पास्टर को ना देखें। हो सकता है हमारा पास्टर गाली देता हो, लड़ाई झगड़ा करता हो, तो हम उनको अपना आदर्श नहीं, परंतु प्रभु यीशु मसीह को अपना आदर्श बनाएं।
ऐसा भी हो सकता है कि हमारे पास्टर अच्छा हो, हमारे उपदेशक अच्छे हो, परंतु फिर भी बाइबल कहती है कि यीशु ही हमारा आदर्श है, क्योंकि यीशु ने कोई पाप नहीं किया। हम यीशु मसीह के चाल चलन को देखें, हम यीशु मसीह को देखें कि यीशु मसीह ने किस तरह का जीवन जिया। यीशु मसीह ने कभी किसी को गाली नहीं दिया, कभी किसी को धमकी नहीं दिया। और वचन कहता है फिलिप्पियों दो अध्याय पाँच पद में, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव है वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। तो प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव सबके प्रति प्रेम भरा था। प्रभु यीशु मसीह ने किसी को सताया नहीं, किसी को मारा नहीं, पीटा नहीं, परंतु सबसे प्यार किया। ठीक आज उसी प्रकार से हमारा भी स्वभाव हो, हम किसी को गाली न दें, हम किसी को सताए ना, हम किसी को मारे ना, पीटे ना, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह हमारा गुरु है, वो हमारा पिता है। प्रभु यीशु मसीह हमारा स्वामी है और वो ही हमारा आदर्श है। पहला पतरस दो अध्याय और 21 और 22 पद में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, और तुम इसी के लिए बुलाए भी गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे लिए दुख उठाकर तुम्हें एक आदर्श दे गया है कि तुम भी उसके पद चिन्हों पर चलो। परमेश्वर का वचन कहता है कि हमारा प्रभु यीशु मसीह दुख उठाकर, तकलीफ उठाकर हमें एक आदर्श दे गया है कि हम प्रभु यीशु मसीह के पद चिन्हों पर चलें, अर्थात प्रभु यीशु मसीह के चाल चलन पर चलें। न तो उसने पाप किया और न उसके मुंह से छल की कोई बात निकली। प्रभु यीशु मसीह ने कोई पाप नहीं किया। बेशक हमसे अपराध हुए हों, गलतियां हुई हो, परंतु अब हम आगे भविष्य में जीवन में उन गलतियों को न करें, उन अपराधों को न करें जो परमेश्वर को नहीं भाता। और हम किसी के प्रति कोई छल न करें, किसी के प्रति हम अपने मुंह से छल न निकालें, ये परमेश्वर का वचन कह रहा है। तेईस पद में लिखा है, वह गाली सुनकर किसी को भी गाली नहीं देता था और दुख उठाकर किसी को भी धमकी नहीं देता था। हमारे प्रभु यीशु मसीह को बहुत सारे लोगों ने गालियाँ दी, फिर भी हमारे प्रभु यीशु मसीह ने किसी को गाली नहीं दिया। और हमारे प्रभु यीशु मसीह को बहुत दुख दिया गया, फिर भी हमारे प्रभु यीशु मसीह ने किसी को भी धमकी नहीं दिया। यदि हमें मसीह के नाम से कोई दुख देता है तो कोई बात नहीं, हम उसे चुपचाप सह लें, परंतु हम किसी को भी धमकी ना दें। पर अपने आप को सच्चे न्याय के हाथ में सौंपता था और प्रभु यीशु मसीह ने अपने आप को परमेश्वर के हाथ में सौंप दिया। ठीक उसी प्रकार से यदि हम भी मसीह के नाम के लिए सताए जाते हैं तो हम अपने आप को सच्चे परमेश्वर के हाथ में सौंप दें, क्योंकि हमारा परमेश्वर सच्चा न्याय करेगा एक दिन।
तो हमने सीखा कि यदि मसीह विरोधी हमें सताएं, मारे या पीटें या फिर हमारा विरोध करें या फिर हमें गाली दें तो हम क्या करें? हम उन्हें क्षमा कर दें, हम उन्हें प्रेम करें, उनके लिए प्रार्थना करें कि वे लोग सच्चाई को जानें। हमारे प्रेम से किसी मसीह विरोधी का जीवन बदल जाए। यदि हम अपने अच्छे स्वभाव से, अपने प्रेम के स्वभाव से मसीह विरोधियों के जीवन को बदल देते हैं तो हम आत्माओं को जीत लेते हैं, हम उनके आत्माओं को प्रभु यीशु मसीह में बचा लेते हैं और परमेश्वर हमें बहुतायात के नाम स्वर्ग में देगा। वचन कहता है कि तुम्हारी कोमलता सभी मनुष्यों पर प्रकट हो। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में बहुतायात से आशीष प्रदान करे। आमीन।